हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम ए इनवर्स यानी किसी भी आव्यूह का प्रतिलोम आव्यूह निकालने का बहुत ही खतरनाक ट्रिक लेकर आए मेरे बच्चों। यदि आप इस क्लास को देखेंगे तो आपको ऑब्जेक्टिव आसान हो जाएगी और मात्र 40 से 50 सेकंड में हल करेंगे मेरे बच्चों, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज का ये पहला सवाल क्या है मेरे बच्चों। देखिए यहाँ पे यदि ए बराबर का ए बी सी डी ये थ्री टू का थ्री ऑर्डर है मेरे बच्चों, और कहता है क्या कि ए इनवर्स निकालना है मेरे प्यारे बच्चों। करने का देखो कुछ नहीं, यहाँ पे आप ए इनवर्स निकालिएगा डायरेक्ट, तो आप, आप ना क्या करो, डी के जगह पर ए कर दो और ए के जगह पर डी कर दो, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा डी और यहाँ पर हो जाएगा ए, ठीक है। इन दोनों के स्थान में कोई परिवर्तन नहीं करना है, सिर्फ इसके आगे माइनस और इसके आगे माइनस और बटे का देखिए क्या करना है। तो फिर से क्या करना है कि ए गुने का डी कीजिएगा तो यहाँ पर हो जाएगा ए डी और माइनस, यहाँ पर सी गुने का बी कीजिएगा तो माइनस का हो जाएगा बी सी, और यही हमारा आंसर हो गया मेरे बच्चों, ठीक है। तो ये आपका यदि two is to two order का है मेरे बच्चों, यदि हमारा ये two is to two order का है बाबू मेरे, तो इस प्रकार से आप अवकलन को क्या कर सकते, सॉरी इनवर्स को निकाल सकते हैं, ठीक है। ये टिप्स को याद रखिएगा, बड़ा ही इस पर बहुत सारे वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाते हैं बाबू, ठीक है। चलिए हमारा क्लास अच्छा लगेगा तो जरूर क्लास को लाइक और शेयर करेंगे एक बार, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे बच्चों, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर चलते हैं। अब देखिए ये थ्री टू थ्री ऑर्डर वाला है मेरे बच्चों, कितना है, थ्री टू थ्री ऑर्डर वाला है। और यहाँ पे तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा इसमें कि ए का मॉडुलस निकालना होगा, ठीक है। यदि ए का मॉडुलस यहाँ पे निकालिएगा तो ये हो जाएगा एक, एक और एक, और ये हो जाएगा जीरो, एक और ये तीन, और ये हो जाएगा एक, दो और एक मेरे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे बात को जरा समझिएगा क्या भाई, तो इसका कैलकुलेशन कैसे करते हैं। देखिए प्रथम पंक्ति के अनुसार करेंगे तो यहाँ पे प्लस माइनस और यहाँ पे प्लस, और ये प्लस का वन हो जाएगा एक गुना एक तो ये हो जाएगा एक, और माइनस दो गुने का तीन तो ये हो जाएगा छः, और यहाँ माइनस का वन है तो ये जीरो गुने का एक तो हो जाएगा जीरो, और एक गुने का तीन तो ये हो जाएगा माइनस का तीन, और प्लस यहाँ पर भी एक है, और ये हो जाएगा जीरो गुने का दो तो जीरो, और एक गुने का एक तो ये हो जाएगा माइनस का एक मेरे बच्चों, ठीक है। ये हो जाएगा माइनस का पाँच और ये प्लस का तीन और ये माइनस का एक है ना, यानी कि ये कट के आ जाएगा प्लस का तीन। ये हमारा सबसे पहले आप मॉडुलस को काउंट कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए हमारा ए इनवर्स कैसे निकलेगा, बिल्कुल आसानी से आ, हम यहाँ पे निकाल रहे हैं मेरे बच्चों, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, ठीक है। हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, पहले हमारा देखिए एक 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 जीरो एक तीन और एक दो एक है। यहाँ पे लिखते हैं हम एक, एक और एक, यहाँ लिखते हैं जीरो, एक और ये तीन, ये हो गया एक, दो और एक, ठीक है। ये कॉलम नंबर पहला है और ये कॉलम नंबर दो है मेरे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना, फिर से हम कॉलम वन और टू को यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से इसको लिखेंगे। ये हो जाएगा एक, जीरो और एक, और ये हो जाएगा एक, एक और ये हो जाएगा दो, ठीक है। अब ये हमारा क्या हो गया, पहला रो, और ये हो गया दूसरा रो, ठीक है। फिर से जब इधर दो कॉलम को रिपीट किए तो यहाँ नीचे भी पहला और दूसरा रो को हम यहाँ पे क्या करेंगे, पहला और दूसरा रो को मेरे बच्चों तो यहाँ पे रिपीट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे रिपीट करेंगे तो क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे एक और लिखेंगे एक, एक और यहाँ पे एक और एक, और यहाँ लिखेंगे ज़ीरो और यहाँ पे लिखेंगे एक और यहाँ पे तीन, जीरो और एक, ठीक है। अब देखिए करने का कुछ नहीं मेरे बच्चों, ठीक है। बिल्कुल आप ए इनवर्स निकालना है, बिल्कुल आप आसानी से यहाँ पे निकाल सकते हैं, ठीक है। देखिए यदि हम यहाँ पे कॉलम वाइज चलेंगे तो पंक्ति को बनाएंगे, याद रखिएगा। यदि हम कॉलम वाइज चलेंगे तो पंक्ति बनेगा। देखिए कैसे बनेगा बाबू, ठीक है, जरा ध्यान देंगे। यहाँ पे हम लिखेंगे क्या कि पहला पंक्ति और पहला स्तंभ को छोड़ देना है, इसको और इसको हटा देना है, ठीक है। इसको और इसको हटा दीजिए। हम यहाँ से चलेंगे, देखिए एक गुने का एक तो ये हो जाएगा एक, और दो गुने का तीन तो ये माइनस का छः है ना। तो यहाँ पर एक और माइनस का छः करेंगे, इससे आएगा एक और माइनस का छः तो ये माइनस का हो जाएगा पाँच, ठीक है। यदि हम यहाँ पे दो गुने का एक करते हैं तो ये हो जाएगा दो, और एक गुने का एक करते हैं तो हो जाएगा एक, यानी एक माइनस का दो तो ये हो जाएगा माइनस का वन, ठीक है। फिर यहाँ पे एक गुने का तीन करते हैं तो हो जाएगा तीन, और यहाँ पे फिर एक गुने का एक करते हैं तो हो जाएगा एक, तीन में एक जाएगा तो ये हो जाएगा दो, ठीक है। देखिए यदि हम कॉलम बाय चल रहे हैं तो पंक्ति तैयार हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे जरा ध्यान देंगे, दूसरा पंक्ति हम कैसे बनाएंगे, तो यही सिस्टम रहेगा, तीन गुने का एक तो ये हो जाएगा तीन, और एक गुने का जीरो तो जीरो, तो ये हो जाएगा तीन। फिर देखिए आगे कैसे बढ़ेंगे मेरे बच्चों, ठीक है, बिल्कुल इत्मीनान से हमारे साथ बने रहिए। फिर हम क्या करेंगे, एक गुने का एक तो ये हो जाएगा एक, और फिर एक गुने का एक तो हो जाएगा एक, एक में एक घटाएंगे तो हो जाएगा जीरो, ठीक है। फिर देखिए आगे क्या होगा, फिर हो जाएगा एक गुने का जीरो तो हो जाएगा जीरो, और तीन गुने का एक तो हो जाएगा तीन, तो इस यहाँ पर एक में तीन घटाइएगा तो ये हो जाएगा माइनस का तीन, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। और फिर देखिए इसके बाद क्या करना है, हमको तीसरा पंक्ति बनाना है, तो ये हो जाएगा हमारा जीरो गुने का दो तो ये हो जाएगा जीरो, और एक गुने का एक तो ये हो जाएगा एक, तो जीरो में एक घटेगा तो ये हो जाएगा माइनस का वन। फिर देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरे बच्चों, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा हमारा एक गुने का एक तो एक, और फिर ये दो गुने का एक तो दो, एक में दो घटाइएगा तो माइनस का वन, ठीक है। फिर देखिए अगला स्टेप में हम क्या कर सकते हैं मेरे बच्चों, ये हो जाएगा एक गुने का एक तो हो जाएगा एक, और ये जीरो गुने का एक तो हो जाएगा जीरो, एक में जीरो जाएगा तो एक। अब यहाँ पे कुछ नहीं करना है ना, ये इनवर्स निकालना है, तो इस मॉडुलस का वैल्यू आप रख दीजिए, यहाँ पे तीन है तो यहाँ बटे का क्या कर देंगे तीन, और यही हमारा ए इनवर्स निकल गया मेरे बच्चों, है ना, यही हमारा क्या हो गया, ए इनवर्स निकल गया बाबू मेरे, ठीक है। तो इस मेथड को यदि आप याद रखोगे ना तो आप कभी भी यदि आप पाँच नंबर का भी क्वेश्चन देगा ना तो बिल्कुल आप इत्मीनान से क्वेश्चन को चेक कर लीजिएगा। हालांकि ये क्वेश्चन लंबा है, ठीक है, लेकिन है ना इस तरह के क्वेश्चन को बहुत ही यदि आप जितना नंबर ऑफ क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिएगा आप गर्दा गर्दा उड़ा दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों, और नेक्स्ट हमारा तीसरा जो है ये इस तरह का क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज याद रखेंगे कि ए इंटू का ए इनवर्स जो होता है ना ये आई होता है, और हम चलेंगे कहाँ से, यहाँ से चलेंगे मेरे बच्चों। देखिए किस प्रकार से चलेंगे यहाँ पे हमारा, देखिए ए स्क्वायर माइनस का फोर ए और प्लस का आई और बराबर का जीरो है। दोनों तरफ हम क्या करेंगे, ए इनवर्स से गुना करेंगे। दोनों तरफ क्या करेंगे, ए इनवर्स से गुना करेंगे। यहाँ क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर इंटू का ए इनवर्स माइनस चार इंटू का ए इंटू का ए इनवर्स और यहाँ प्लस हो जाएगा आई इंटू का ए इनवर्स और बराबर का जीरो। फिर इस सिस्टम का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पे, तो ये बाहर कर लेंगे तो ये हो जाएगा ए इंटू का ए इनवर्स, ये हो जाएगा चार, ये हो जाएगा ए इंटू का ए इनवर्स और प्लस ये हो जाएगा आई इंटू का ए इनवर्स बराबर जीरो। अब देखिए यहाँ इसके बदले हमने आई लिखा तो यहाँ पर हो जाएगा ए इंटू का आई माइनस का चार आई और प्लस का आई इंटू का ए इनवर्स बराबर का जीरो। अब देखिए यहाँ पर आई है, सब में आई आ गया। यदि आई को कॉमन कीजिएगा यहाँ चार बचेगा, तो यहाँ पे आई का स्क्वायर कर दीजिए, <coughs> चूंकि मालूम है आई पे घात एक कर दो, आई पे घात दो कर दो, आई पे घात तीन कर दो, उसका वैल्यू क्या रहेगा, आई का आई रहेगा मेरे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे फर्दर दी कैलकुलेशन किया जाए, आई कॉमन कर ले यहाँ पे, तो ये हो जाएगा ए माइनस का चार आई और प्लस का ए इनवर्स और बराबर का जीरो। यहाँ पर ए इनवर्स बराबर जो हो जाएगा हमारा चार आई और माइनस का ए, आई का मतलब हो जाएगा वन जीरो जीरो का वन और ए का वैल्यू आप यहाँ से लिख दीजिए दो एक और यहाँ पे तीन और दो, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा चार जीरो जीरो और चार और यहाँ पे घटा दीजिए दो तीन और एक और दो, ठीक है। तो ये चार में दो घटेगा तो दो, जीरो में तीन घटेगा तो माइनस का तीन, जीरो में एक घटेगा तो माइनस का वन, चार में दो घटेगा दो, यही हमारा क्या हो जाएगा तो ए इनवर्स हो जाएगा मेरे बच्चों, ठीक है। तो हमने तीन मेथड बताया बच्चा, तीन तरीका बताया इनवर्स निकालने का। आप घर पे जाइए, एकदम गर्दा गर्दा प्रैक्टिस कीजिए और पूरे इस क्लास से, ठीक है, पूरे कितना, तो पूरे आप आठ से आठ अंक लेकर जाएंगे मेरे बच्चे। कोई बच्चे यदि इनवर्स निकालना चाहते हैं और इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो ये आपका जो है ना पूरे आठ अंक दिलाएगा मेरे बच्चों और गर्दा गर्दा उड़ेगा बच्चा, है ना। तो उम्मीद करते हैं हमारी क्लास अच्छी लगी होगी, तो फटाफट क्लास को लाइक और शेयर कर दिए बच्चों। टेक केयर बाबू, बहुत अच्छे मेरे बच्चों, वेरी गुड।